हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल फार्मरोक्स के यूटूब एज्जू किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे एंटी डॉट्स फॉर पॉईजनिंग के बारे में कि जो अलग-अलग पॉईजनिंग होते है तो उसके ट्रीट्मेंट के लिए स्पेसिफिक एंटी डॉट्स वगेरा को यूज किया जाते है तो वो एंटी डॉट्स कौन से और किस तरह से हम उसको यूज कर सकते हैं अलग-अलग पॉईजनिंग कंडिशन को मैनेज करने के लिए तो सीखते हैं डीटेल में ये वीडियो लेक्चर में about the antidotes तो एक्सपेट लेक्चर बाई अमर सर, असिस्टम प्रोफेसर और फाउंडर और फार्मरोग्स तो अगर आपके पास Android phone है तो डाउंडरोड करें Android अप्लिकेशन iPhone है तो App Store पर से डाउंडरोड करें लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले समझें antidotes के बारे में तो उसका definition के है तो antidote is a substance that can counteract a form of poisoning मतलब कि poisoning के सामने जो counteract करने वाला जो substance है उसको हम कहते हैं antidote मतलब कि कोई poisoning हुआ है कि ये कोई egg substance है ये वाला egg substance का आपको हुआ है poisoning तो इसकी poisoning की जो effect है उसको कम करने के लिए हम जो बाहर से दूसरे substance यूज़ करेंगे उसको हम कहेंगे कि antidote की इसके सामने जो हम दूसरे substance यूज़ करते हैं कि उसको हम कहते हैं कि समझो a कहते हैं तो उसके ये अलग-अलग particles ये जो x जो आपका poison है उसके सामने क्या करते हैं ये counter attack कर रहे हैं ये वाला जो a है वो समझ लो कि आपके antidote है और x के वज़ाए समझो कि मैं यहापे p लिखता हूँ तो p जो है वो आपका poison है तो poison का जो molecule है तो ये वाला हो गए आपका p for poison तो ये poison के सामने बाहर से counter attack कर रहे है आपके antidote के molecules को समझो में ये वाला color देता हूँ तो ये बहुत सारे antidote के जो molecule आ जाते है उसके counter attack करने के लिए तो ये क्या करेंगे कि जो poison की जो effect थी उसको दिरे दिरे कम कर देंगे और poison के कारण होने वाले जो toxicity थी या फिर जो भी patient की condition हुई थी वो दिरे दिरे क्योर करने का काम करेंगे ये antidote तो antidote का main काम यही होता है कि वो poison के सामने counter attack करते हैं और poisoning की जो effect होती है वो दिरे दिरे क्या कर देते हैं काफी कम कर देते तो यही है concept about the antidote की poison को counter attack करने वाले जो substances होते हैं उसको हम कहते हैं antidote तो the term antidote is a Greek word that means antidodonai meaning given against कि किसी के सामने कि जो poison है तो उसके सामने देने वाले उसके against में जो देने वाले हम medication से उनको कह सकते हैं antidote and antidote is a chemical especially a drug that limits the effect of a poison कि एक और definition यहाँ पर simple कि antidote के है तो antidote एक टाइप का chemical ही है कि जो specially drug भी हम कह सकते हैं कि जो limit करते हैं effect of a poison कि poison की या फिर जो कोई toxicity आपके body के अंदर होती है तो वो toxicity को reduce करने के लिए जो chemicals use कहते हैं और especially वो chemical एक टाइप के drugs ही है कि जो poison के सामने counter attack करते हैं और उसकी जो effectiveness से उसको कम करके proper जो है वो patient के treatment करते हैं a way of preventing or acting against something bad that are also a antidote and poison antidote destroy the poisoning कि जो भी poison का जो antidote है वो क्या करेगा and destroy कर देगा poisoning को और उसकी effect के जो की poisoning की effect आपको हुई थी वो effect को कम कर देगा यह आपका antidote तो antidote की जरूरियत की वे तो need of an antidote की the need of antidote for different drugs happen due to the toxicity of a drugs or we may say that due to the misuse of the drug and poison कि हम जानते कि कुछ ऐसे poisoning substance होते है कुछ ऐसे medications होते है कि समझे कि उसका किसी ने misuse किया है वो medications या फिर वो drug substances की toxicity हुए तो वो toxicity के करण किसी की तब्यत खरब ना हो as well as उसकी death ना हो आगे जाके और proper हम उसकी treatment कर सके, server कर सके तो उसी के लिए antidote स्वगेरा की जरूरत रहती है तो toxicology is the study of the effect of poison on the function of a living system all things are poison and nothing is without the poison only the dose permit something not to be poisonous तो ये काफी ये golden sentence कहा है कि सभी substances जो कि आप excess amount में लेते है तो वो बन सकते है poisonous कि सिर्फ उसका जो dose है वो ही permit करता है उसके safe use को कि समझो कि कोई medicine है तो ये medicine की poisonous effect आपको कब मिलते है कि जब उसका आप overdose करते हैं कि जैसे आप देखो कि सिर्फ एक tablet की समझो की जरूरत थी कि इसमें से सिर्फ एक ही tablet लेने की जरूरत थी बड़ समझो कि आप ये सारी tablet ले लेते हैं तो क्या हुआ ये miss use हो गा है उसका और जब इस तरह से कोई miss use कर लेते हैं कि सिर्फ एक ही tablet की जरूरत थी या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो टेबलेट की जरुरत थी बढ़ उसके सामने ये समझो कि आप 40-50 जितने टेबलेट यूज कर लेते हैं तो वो फिर जो मेडिसेन जो उसकी मेडिसेनल एफेक्ट देथी थी उसके जगाए देगी कि अपनी पॉईजन इस इफेक्ट या फिर उसको हम कह सकेंगे कि उसके टॉक्सिस इज़्याई तो आपको दो टेबलेट की आप इतने सारे टेबलेट ले लेते तो काफी सारा डोज आपके बॉड़ी के अंदर जाता है जिसके गरन हम कह सकते है कि इतने सारे समझें कि कोई टैबलेट ले लेता है तो उसके करन जो है वो पॉईजन इस इफेक्ट उसके अंदर होगी टॉक्सिसिटी होगी और यही टाइप के जो टॉक्सिसिटी कही बार होते है कोई परसन इसका मिस यूज कर लेता है कोई पॉईजन को यूज कर ले तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए उसका इलाज करने के लिए जरुवत पड़ते हैं लगला गैंटी डॉट्स की तो अब जानिये कि किस तरह से कोई पॉईजन इंक को मैनेज किया जाता है सबसे पहले कि जब कोई परसन पॉईजन ले लेता है या फिर कोई मेडिकेशन के ओवरडोस के करन की जैसे अभी हमने प्रिवियस स्लाइड में ही देखा कि एक या दो टैबलेट की जरुवत थी उसके सामने समझे कोई परसन पचास टैबलेट ले लेता है तो उसमें से कुछ ड्रग तो एबसर्फ हो जाएगी बड़ बाकी की अभी उसके समझे के स्टामक वागेरा में है तो जरुरी है कि जो औन एबसर्फ हुआ जो पॉईजन है उसको जो है वाप रिमू करवा दो तो रिमू दा औन एबसर्फ पॉईजन की जो पॉईजन अभी तक absorption नहीं हुआ है वो पॉईजन को जो है उसकी बॉड़ी में से रिमू करवा सकते और उसके लिए एक option रहता है वामिटिंग करवाना तो ट्रीट एन एक्स क्रियेट दा एबसर्फ पॉईजन एक तो औन एबसर्फ पॉईजन को भी रिमू करवाना कि जो अभी तक स्टमक में ही है तो टैबलेट्स का जो ओवर्डोस लिया था तो वो समझो कि अभी तक टैबलेट्स कुछ डिजॉल नहीं हुए यह एबसर्फ नहीं हुए उसके तो वो वामिटिंग करवा कि आप जो है वो बाहर निकल सकते हैं उसके लिए इमेटिक्स वगेरा को यूज करते हैं इमेटिक्स कैन अल्सो भी यूज तो रिमूव दा पॉईजन बाई वामिटिंग तो यह हो गया यह फर्स्ट वाले जो अप्सन का प्रॉपर जस्टिफिकेशन अब यह वाला समझो कि जो सेकंड वाला पॉईट है यह तो टू ट्रीट एन एक्स क्रियेट दे एबसर्फ पॉईजन कि अब जो पॉईजन कुछ एबसर्फ हो गया है पर्सन की बॉड़ी के अंदर तो उसके सामने जरूरी है प्रॉपर इस टाइप की एंटीडॉट देना कि समझो कि यह कोई एंटीडॉट है तो फिर आप क्या करेंगे कि यह एंटीडॉट जो है उसको समझगे कि पेसंट औरल ही लेता है तो औरल ही दे सकते हैं इंजेक्षन से देने की जरूर थे तो आप उसका इंजेक्षन वगेरबी पर्संग को दे सकते हैं poisoning management के लिए तो सबसे पहले removal of unabsorbed poison कि जैसे यहाँ पर हमने बात की कि vomiting करवा के आप unabsorbed poison को जो है वो उसके body में से बाहर निकाल सकते है second है कि use of antidote कि जैसे अब यह वाली बात है कि यह while के अंदर समझे कि कोई toxicity का antidote है तो यह antidote जो है वो आप person को दे सकते है injection से दे सकते है orally भी दे सकते है कुछ antidote inhalation के थूँ भी दिये जाते है फिर बात आती है कि elimination of absorb poison कि absorb किया हुआ poison आप जो है उसका elimination करवा सकते है और elimination के लिए बहुत सारे जो अलग-अलग techniques से आप उसका elimination करवा सकते है कि urine के थूँ भी elimination होता है फिर बात करे तो stool के थूँ हो जाता है vomiting के थूँ भी हो सकता है और proper use of antidotes और चौता है कि symptomatic treatment कि अब जो भी treatment है आगे कि समझो कि patient थोड़ा stable हो रहा है तो आगे उसके symptoms के basis पे proper treatment जो है वो की जाते है कि जो भी उसके symptoms देखने को मिल रहे है उसके according to आप आगे medication start करके उसके treatment कर सकते है तो अब जानते हैं कौन से ऐसे अलग-अलग popular antidote से कि जो अलग-अलग poisoning के अंदर use किये जाते हैं तो सबसे पहले समझे कि acetaminophen poisoning तो acetaminophen मतलब की हमारी popular drug PCM की जिसको हम कहते है paracetamol तो paracetamol की जो medicine है fever की बट यही medicine का कोई करता है misuse या फिर उसको overdose के अंदर आप use कर लेते हैं कि overdose कर लेते हैं कि समझे कि ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन tablet लेते हैं paracetamol की कि one इस तरह से तीन tablet आप लेते हैं एक morning में लेते हैं एक afternoon में लेते हैं और फिर आप रात को एक लेते हैं तो इस तरह से morning, afternoon and night यह तीन tablet आप लेते हैं खाना खाने के बाद या फिर अच्छे से breakfast करने के बाद but कोई person यह तीन tablet के बजाए समझे के पचास tablet ले लेता है या फिर उससे भी ज़्यादा बहुत सारे tablet वो यूज करता है उसके toxicity हो गई है body के अंदर poisoning हो गया है तो वो poisoning को treat करने के लिए आप acetyl cystine को देगे as a antidote तो यह acetyl cystine आपके लिए बनेगा antidote for the poisoning of acetaminophen की जिसको हम कहते है paracetamol उसी तरह से जो second drug है हमारी that is tensilon as a antidote तो tensilon यूज किया जाता है किसी को जब क्यूरा रे करके जो एक herbal medicine आती है उसका poisoning होता है तो क्यूरा रे के poisoning के अंदर tensilon यूज होता है as a antidote फिर क्यूमाडीन का समझे के poisoning हुआ है तो उस वक्त vitamin K जो है वो use किया जाता है as a antidote फिर digitalis poisoning के अंदर disabint use होता है and cyanide के poisoning के अंदर कई बार आप देखतोगे cyanide का poisoning हुआ है तो उसके अंदर amyl nitrite या फिर sodium nitrite जो है वो use किया जाता है as a antidote तो यह हो गए first five most important and popular antidotes for various poisoning second slide में देखते हैं दूसरे कुछ antidotes की जब benzo diapines का आपको poisoning हुआ है तो उसको antidotes के तोर पे दिया जाता है flumazanil फिर iron poisoning है तो उसके अंदर disferal करके जो आता है medicine उसको दिया जाता है antidotes के तोर पे lead का poisoning है तो उसके अंदर EDTA, ethylene diamond, tetraacetate या फिर BAL को हम यूज करते है ethylene poisoning के अंदर anti-zol को यूज किया जाता है magnesium sulfate के poisoning में calcium gluconate को हम यूज करते है फिर है penicillin तो penicillin के समझे के किसी को toxicity हुए penicillin को बहुत सारे excessive hormone पे लिए गया है तो हम जानते के penicillin तो एक antibiotic है तो उसके toxicity के अंदर antidote जो हम यूज करते है that is epinephrine फिर है morphine sulfate तो उसके toxicity के अंदर naloxone hydrochloride जो है वो यूज किया जाता है as a antidote फिर है vincristine तो vincristine की जो vincal alkaloid है cancer के treatment में यूज किया जाता है बट समझे कि उसके overdose के करण उसके excessive use के करण जो toxicity हुई है poisoning हुआ है तो उसके treatment में आप high alluronidase को use कर सकते है फिर बात आती है neostigmin तो neostigmin के poisoning के अंदर pralidoxime chloride को हम use करते हैं फिर है mastinon तो mastinon के लिए atropine sulfate को use किया जाता है as a antidote आगे सिखते हैं number 16 तो ethylene glycol का समझे के poisoning हुआ है तो उस वक्त ethenol से आप उसको जो है वो treat कर सकते है 17 number में देखे तो caffeine का poisoning के तो उसमे small all को use किया जाता है फिर number 18 में हम देखे तो beta blockers का जब poisoning होता है beta blockers के जो drug है कि propronol है ethenolol वगेरा तो जितने भी lol वाले beta blockers से उसके poisoning के अंदर glucagon को जो है उसको use किया जाता है as a antidote फिर barbiturates जो medication से उसके poisoning के अंदर जो चारकॉल या फिर जो हम activated charcoal कहते हैं कि जो universal antidote के अंदर भी use किया जाता है उसको हम use करते है as a antidote and maya proteinol poisoning के अंदर isnolol को हम use करेंगे तो यहाँ 20 देख हमने complete किये आगे समझते है 21 number that is colinesterase inhibitors की जब आपको toxicity हुई है तो उस वक्त antidote का काम करेगा atropin जैसे colinesterase inhibitor है तो वो समझो कि किसी ने higher dose वा गिरा में ले लिया है उसके toxicity हुई है poisoning हुए तो उसके अंदर atropin जो है आपके लिए first choice बनता है as a antidote फिर hyperin जो है anticoagulant उसके poisoning के अंदर protamine sulfate जो है वो उसका antidote बनता है तो यह खास याद रखे most IMP point है यह कि यह सब MCQs के अंदर भी आपको पूछा जा सकता है वाइवाब में के अंदर भी जरूरी है as well है समझे कि आप practice वगरा कर रहे है तो भी यह antidote का जो knowledge है वो आपके पास अच्छे से होना चाहिए फिर जो isoniaz है उसके poisoning के अंदर vitamin B6 के जिसको pyredoxin का जाता है iron salts के poisoning के अंदर pyreoxamine यूज किया जाता है वारफेर इनका जो poisoning होता है उसमें vitamin K को हम यूज करते है 26 नमबर की जो salicylate से उसके poisoning के अंदर charcoal या फिर activated charcoal आप यूज कर सकते हैं quinidine poisoning के अंदर sodium bicarbonate muscarinic receptor blocker से और उनके समझे के poisoning हुई है toxicity हुई है overdose ले लिया है तो उस वक्त phyzostigmin को use करके आप उसकी effect को कम करके उसको as antidote use कर सकते हैं calcium channel blockers जो है उसके लिए भी glucagon यूज किया जाता है and cyclophosphamide के poisoning के अंदर mesna कि यह वाला जो आप mesna का injection दे रहे हैं देख रहे हैं उसको जो है वो पेशन को दिया जाता है कि जब cyclophosphamides का poisoning होता है 31 नमबर में देखे तो जो dopamine है dopamine का overdose हुआ है toxicity हुई है तो उसको अग fentolamine fluorouracil के अंदर leukovar and calcium हम यूज करते हैं as antidote insulin injection का overdose तो यहाँ पर समझे insulin injection का overdose है तो उसका overdose से क्या होगा तो insulin हमें पता है कि diabetes के type 1 patient को use किया जाते है उसके overdose के करण glucose जो है वो आपकी body के अंदर काफी कम हो जाता है कि जिसको हम कहते है hypoglycemia तो glucose कम होने काने के करण जो problem produce होगा उसको हम कहते है low blood sugar low blood sugar कि जब blood sugar काफी कम हो जाती है परसन की तो ये low blood sugar को फिर से manage करने के लिए anti dot 1 ही रहेगा that is glucose कि जितना हो सके तुरंद फटाफ़ पेशन को आप जिसे glucose देते है तो जो insulin injection के overdose के करण जो toxicity हो गई उसकी जो overdose के करण जो condition produce होगे glucose लेवल काफी कम हो गया sugar काफी कम हो गई परसन की तो उस वक्ति ये glucose को यूज करके आप उसकी जो है वो treatment कर सकते कि जिससे जो फिर से patient के अंदर sugar लेवल प्रॉपर आ जाएगा फिर जो methotrexate के जो anti-cancer drug है उसके poisoning के अंदर भी leucovarine calcium जो है वो use होता है as a antidote की जो fluorouracil जो drug है उसके poisoning के अंदर भी use होता है तो ये खास ये दरखे कि जो कुछ common antidote से फिर tricyclic anti-depressants की जो अलग-लग anti-depressants drugs जादी है tricyclic anti-depressants class की तो वो class के किसी भी drug के toxicity के अंदर हम phisostigmin को use कर सकते हैं फिर जो potassium है तो potassium के toxicity है काफी excessive potassium आपके body के अंदर develop हो गया तो उस वक्त insulin and glucose ये दोनों दिये जाते है as a antidote फिर chloroquinin जो है उसके toxicity के अंदर diisepalm जो है वो use किया जाता है फिर emphetamine जो है उसके toxicity यार poisoning के अंदर propranolol की जो metablocker है उसको हम use करते है arsenic का poisoning ये सबसे important है कि arsenic poisoning के अंदर dimer caprol जो है वो use किया जाता है कि very very most imp जो हम ये कह सकते है कि arsenic poisoning में कौन से antidote that is a dimer caprol and carbamate के poisonings के अंदर atropin या फिर atropin sulfate को हम use करेंगे as a antidote 41 number का देखो कि जो mono amino oxidase inhibitor है कि जिसको mao inhibitors हम कहते है तो उसके poisoning के अंदर fentolamine यूज किया जाता है tricyclic antidepressants के poisoning के अंदर benzodiazepine, phenytoine as well as phisostigmine को आप use कर सकते है as a antidote फिर जो selective serotonin reaptic inhibitor से उनके poisoning या फिर overdose के अंदर cycloheptadine use किया जाएगा as antidote benzodiazepines के अंदर flumagenil beta antagonist के लिए glucogon या फिर epinephrine glucogon या फिर epinephrine salicylate के poisoning के अंदर activated charcoal thiophilin के लिए भी हम charcoal या फिर beta antagonist यूज कर सकते है glucose and insulin का जो poisoning होता है तो उसके अंदर sodium polystyrene sulfonate के समझे glucose and insulin दोनों यूज करता है कोई पेसन तो उसके करन जो toxicity वे उसके अंदर sodium polystyrene sulfonate यूज किया जाता है opioid poisoning के अंदर naloxone काफी फेमस है यह कि जो opioids होते हैं उसके poisoning किसी को हुआ है तो naloxone या फिर nalmefin को हम use करेंगे as antidote और आखरी नंबर पचास वाला देखो तो isoniazid के poisoning के अंदर pyridoxin की जिसको हम कहते है vitamin basics उसके लब भी कुछ ऐसे antidote है की जिसको हम कहते है universal antidote कि जब आपको nature ही पता नहीं है कि कौन से टाइब का poison है मतलब कि ये वाली slide वे वापस आओ कि आपको पता है कि किसी को isoniazid का poisoning हुआ है तो ये poisoning जो है उसके अंदर आपको nature पता है कि poisoning का nature आपको पता है कि isoniazid के कारण person को poisoning हुआ है वो आपने detect कर लिया बट आपको पता ही नहीं है कि कौन से टाइब का poisoning है तो उस वाक universal antidote जो है वो person को दिया जता है so this antidote is called universal antidote is given around 15 to 30 ग्राम औरली and it can be repeated 12 to 4 12 to 24 और इसको हिंदी में हम कह सकेंगे कि 20 प्रतिकारक कि जो antidote को 20 प्रतिकारक कह सकते है और 20 प्रतिकारक खास कर जब जब हमें जहर के प्रकृति completely अग्निया थे कि जहर को प्रतकृति हमें पता नहीं कि कौन से टाइप का जहर है कौन से टाइप का poisoning है उसको पता ही नहीं है तो universal antidote use करते कि जिसका composition में रहेगा charcoal 50% रहता है उसके 2 पार्ट फिर magnesium oxide रहता है एक पार्ट 25% और बागी का एक पार्ट रहेगा tannins कि उस तरह से total 100% composition तयार होगा कि यह होगा आपका charcoal यह होगा magnesium oxide और यह होगा आपका tannin कि समझे कि आप 100 gram बनाते है तो 50 mg जो है पचास gram लेगे आप charcoal को 25 gram लेगे आप magnesium oxide और बागी का 25 gram लेगे tannin और इस तरह से total 100 gram का universal antidote आप बना सकते है तो charcoal की जो 50% की जो यह वाला charcoal आप यूज कर सकते है फिर यह क्या करता है कि adsorption का काम करता है poison को फिर magnesium oxide obtained from the milk of magnesium which resulting neutralization of poison की जो भी poison उसको neutralize करने का काम करेगा और tannin जो है obtained from the strong tea which resulting precipitate of the metal alkaloid glucose and neutralization of alkaloid also तो यह तीनों combination में क्या करेगा कि कोई ऐसा poison है acidic type का तो उसको neutralize करने का काम करेगा साथो साथ absorption का भी काम करेंगे और neutralization साथो साथ precipitation तो यह चार अलग-अलग concept के उपर यह आपका universal antidote काम करके toxicities को काम करने का काम करता है तो यह था हमारा special lecture about the antidote antidote thank you for watching join कर सकते है whatsapp group यह वाला whatsapp helpline number है pharma rocks का link आपको description box में मिलेगी pharma rocks के app उपर android user है तो download करें android application iphone यूज़ कर दे तो app store पर से download करें link description में available है हो और access करें study material test series and video lecture pharma rocks के app उपर so good luck and all the best झार ढ़्का